हाँ जी बेटा, हाँ जी। सो आज ये हमारी तीसरी क्लास है, बिल्कुल नया टॉपिक है। आपने बैकग्राउंड तो देख ही लिया होगा कि जीएसटी का हमारा बैकग्राउंड क्या था। हमने पूरा जेनेसिस देखा, पूरी पूरी हिस्ट्री देखी जीएसटी की। और दिस माइट बी पॉसिबल कुछ बच्चे आज नए जो जुड़ेंगे हमारे साथ। अगर आप लोगों को लगता है कि आप इस जर्नी को यहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं, प्लीज़ कोई दिक्कत नहीं है। मैं ऐसा मतलब स्टार्टिंग से ही शुरू करवाऊंगा कि आज का जो टॉपिक है हमारा बिल्कुल बेस से स्टार्ट होगा। आई अप्रिशिएट अगर आप बैकग्राउंड भी देख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसको देख लीजिएगा। बट हम आज जो क्लास शुरू करेंगे बिल्कुल ही नए तरीके से शुरू करेंगे, बिल्कुल ही बेसिक से स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है। तो ये टेंशन मत लेना कि सर लास्ट की क्लासेस में क्या करवाया आपने, वो क्यों, क्या चीज़ें थी। वो रिकॉर्डेड सेक्शन आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल है, आप ऐप पे देख सकते हैं कंटेंट सेक्शन में। और आज की जो हमारी क्लास होने वाली है वो एक बिल्कुल नए सिरे से स्टार्ट होगी, ठीक है। तो ये प्रो-, ये टेंशन मत लेना माइंड में कि सर पहले क्या करवा दिया आपने, तो वो आप माइंड से हटा देना, ठीक है बेटा। आज हम स्टार्ट करें हमारी नई आज की क्लास, जिस, जिसकी मैंने रूपरेखा कल रख दी थी, जिसका मैं हल्का सा बैकग्राउंड आपको दे देता हूँ, हल्का सा बैकग्राउंड दे देता हूँ मैं। तो जीएसटी में हमने कल देखा कि जीएसटी बेसिकली का ओरिजिनेशन कहाँ से हुआ, स्टार्ट कहाँ से हुआ जीएसटी का, कि जीएसटी है क्या चीज़ पहली चीज़ तो, और फिर उसकी शुरुआत कहाँ से हुई, इसकी पावर्स कहाँ कहाँ पर है, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर रेलेवेंट हैं। हमने एक, वो एक ओवरव्यू उसके अंदर लिया था पूरा का पूरा, ठीक है। अभी बेटा हम स्टार्ट करने जा रहे हैं जीएसटी के अंदर रजिस्ट्रेशन पार्ट, जीएसटी के अंदर रजिस्ट्रेशन पार्ट। तो इफ यू रिमेंबर, मैंने आपको एक चीज बताई थी कि सर रजिस्ट्रेशन का मतलब क्या है and why this topic, why this topic, ये समझना बहुत जरूरी है कि इस टॉपिक की जरूरत क्या है। जैसे मैंने कल एक एग्जाम्पल दिया था, आप लोग बेटा स्कूल गए, हम कल से ही स्टार्ट करेंगे, कल हमने जहां पे इसको रैप अप किया था। जैसे आप स्कूल गए, आप कॉलेज गए, तो वहां पे क्या हुआ, आपका एडमिशन होता है बेटा, आपने कॉलेज में अपना एडमिशन करवाया, ठीक है। क्यों करवाया? क्योंकि आपको सपोज एक कॉलेज का नाम ले लेते हैं कोई भी, S R C C, example के तौर पे ले रहा हूँ एस आर सी सी, ठीक है। तो एस आर सी सी में जब आप गए, आपने वहां पे एक एडमिशन फॉर्म फिल किया, जो जो डिटेल उनको चाहिए थी आपने वो प्रोवाइड की, फोटोज वगैरह आपकी, आपकी, आपकी मार्कशीट टेंथ की ट्वेल्थ की, आपका एड्रेस, आपका केवाईसी और जो भी रेलेवेंट फीस थी आपने वहाँ पे सबमिट की। उसके बाद वहाँ की, वहाँ का जो प्रोसेस था कि आप ये डेटा सबमिट कीजिए, आपके मार्कशीट वगैरह सब कुछ, फिर हम आपको आपका एडमिशन एक्सेप्ट करेंगे। यही होता है बेटा, एडमिशन एक्सेप्ट किया जाता है। और उसके बाद क्या होता है, वो लोग आपको आपका एडमिशन कार्ड वगैरह, sol का जो सॉरी जो कॉलेज का कार्ड होता है वो इश्यू करते हैं। वहां पे आपकी डिटेल्स होती हैं कि आपका नाम क्या है, है ना, आपका नाम क्या है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, है ना, आपका ब्लड ग्रुप वगैरह, जो भी रेलेवेंट डिटेल्स हैं वो आपके आईडी कार्ड पे आ जाती हैं। तो बेटा this is not only related to आपके कॉलेज, ये प्रोसेस थ्रू आउट द ग्लोब होता है। ग्लोब का मतलब पूरी दुनिया में यही चीजें फॉलो होती हैं, सबका प्रोसेस अलग-अलग होता है, सबका पर्पज अलग-अलग होता है, बट रजिस्ट्रेशन हर जगह ही होता है। ठीक है, जैसे आप जीएसटी में करवा रहे हैं, अगर मैं इनकम टैक्स की बात करूं तो वहां पे आपको पैन नंबर लेना पड़ता है, आपको पता है ना, PAN permanent account number लेना पड़ता है। सिमिलरली जीएसटी के अंदर हमें, हमें जीएसटी के अंदर क्या लेना पड़ता है बेटा, जीएसटीएन, मतलब goods and services tax number. अगर मैं फुल फॉर्म में बताऊं तो goods and services tax number, यहां पे मैं नंबर लिख देता हूं इसको फुल फॉर्म के लिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए इसको नंबर लिख देता हूं। ठीक है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी और नॉलेज पर्सपेक्टिव से भी। क्यों? क्योंकि आपको जब पता यही नहीं पता होगा कि सर जी रजिस्ट्रेशन हम कर क्यों रहे हैं। रजिस्ट्रेशन इसलिए कर रहे हैं कि बेटा government should come to know that this person is willing to take the registration but by whatever the reason. Reason पे भी हम आएंगे बाद में कि रीजन कौन-कौन से होते हैं कि आपको नंबर लेना पड़ेगा, लेकिन government should come to know कि हाँ ये एक्स वाई जेड पर्सन है, इसने जीएसटी नंबर के लिए अप्लाई किया है। फिर गवर्नमेंट उस डेटा को देखती है, चेक करती है कि कोई मेलिशियस एक्टिविटी तो नहीं है आपकी जीएसटी नंबर लेने के पीछे। मेलिशियस का मतलब क्या हुआ कि कोई आप धोखाधड़ी तो करने के लिए नहीं चाहते हो जीएसटी नंबर। वो भी बेटा मैं समझाऊंगा कि वो, वो क्यों लिए जाते हैं, ठीक है, बट वो थोड़ा, थोड़ा बाद में बताऊंगा कि मेलिशियस एक्टिविटी क्या होती है, उसका पर्पस क्या होता है। ठीक है, तो गवर्नमेंट उसको चेक करती है और फिर आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लेती है अगर सब कुछ ठीक होता है तो। एक्सेप्ट करने के बाद आपकी ईमेल आईडी पे आपका जीएसटीएन आ जाता है।
आज मैं आप लोगों को थ्योरेटिकल पार्ट करवाऊंगा और नेक्स्ट क्लास में मैं आपको थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल चीजें बताऊंगा कि चीजें कैसे मूव करती हैं। जैसे कि ये क्या, अब बोलोगे सर ये अप्लाई कैसे होता है, इसका क्या ऑफलाइन फॉर्म होता है? बिल्कुल नहीं बेटा, इसका ऑनलाइन फॉर्म होता है। गूगल पे आप डालोगे G S T dot G O V dot in. अगर मैं वेबसाइट की बात करूं बेटा, आप गूगल पे ये डालोगे G S T dot G O V dot in, आप ये गवर्नमेंट के पोर्टल पे चले जाएंगे, वहां पे आपको रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देता है वो। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस फ्लो बताऊंगा कि जब आप कहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्या विंडो ओपन होगी, उसके बाद आप क्या प्रोसेस फॉलो करना होता है, उसके बाद का प्रोसेस क्या होता है, सारी चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। दूसरा बेटा, कल की क्लास में भी और, अ, कुछ क्वेश्चंस आए थे और कुछ क्वेश्चंस, अ, हमारे जो सपोर्ट सर्विस नंबर है उस पर भी क्वेश्चंस आए थे कि सर क्या जीएसटी का सिलेबस हमारा थ्योरी है? बिल्कुल बेटा, जैसे आपने अपने प्रीवियस सेमेस्टर्स में इनकम टैक्स को पढ़ा है, आपका इनकम टैक्स का सिलेबस क्या थ्योरी था या प्रैक्टिकल था? उसका आंसर मैं देना चाहता हूँ। आपने इनकम टैक्स को अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है, आपका इनकम टैक्स भी लॉ है और जीएसटी भी लॉ है। तो हमें प्रैक्टिकल सॉल्व करने के लिए थ्योरी को पहले समझना पड़ेगा और बाद में हम प्रैक्टिकल पे आएंगे। ठीक है बेटा, तो ये माइंड में मत रखना कि GST is a theory subject, बेटा it is a combination of theory and practical, but practical you can solve only after you have a clear understanding of the theory and you have a clear understanding of the law. ठीक है, तो हम वो सारी चीजें एक साथ लेते हुए चलेंगे। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि हम जीएसटी रजिस्ट्रेशन क्यों लेते हैं। ठीक है, आगे बेटा एक बार जल्दी से कंफर्म कर दीजिए कि आपको इसका पर्पस समझ में आ गया कि हम जीएसटी रजिस्ट्रेशन ले क्यों रहे हैं, तो मैं आगे की क्लास को आगे बढ़ाता हूं। जल्दी से एक बार बेटा थम्स अप कर दीजिए। हाँ जी, जल्दी से बेटा कंफर्म कर दीजिए, मैं क्लास को फिर आगे बढ़ाता हूँ। सॉरी, हाँ जी बेटा, नहीं आया बेटा, कौन बोला? अंशु, रिपीट प्लीज, रिपीट। ठीक है बेटा, बच्चे कुछ कह रहे हैं कि सर रिपीट कर दीजिए, मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ क्योंकि बेस समझना बहुत जरूरी है। अगर बेस समझ में नहीं आया आगे की क्लासेस में एक्सीडेंट होते रहेंगे। क्यों आप सोचोगे सर हमें कर ही कर ही क्यों रहे हैं। ठीक है, मैं फिर से एक बार समझा देता हूँ बेटा। जैसे कि हम किसी स्कूल में एग्जाम्पल ले रहा हूँ बेटा, सिर्फ आप उसका उसको कहीं से भी रिलेट कर सकते हैं, कहीं से भी रिलेट कर सकते हैं।
जैसे अगर मैं किसी स्कूल या कॉलेज में, आप जैसे आप आप लोग अभी कॉलेज में हैं, अगर कॉलेज में आप एडमिशन करवाने के लिए जाएँगे, अगर आप कुछ बोल ये चाहिए कि मुझे ना इस कॉलेज में पढ़ना है, तो पढ़ने का प्रोसेस क्या है बेटा? पहले एडमिशन लेना पड़ेगा, आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा, जो डेटा वो मांग रहे हैं आपको वो डेटा देना पड़ेगा, जिस फॉर्मेट में मांग रहे हैं आपको वही उसी फॉर्मेट में देना पड़ेगा। सिमिलरली बेटा जीएसटी के अंदर भी आने के लिए आपको जीएसटी नंबर लेना पड़ता है, ठीक है। तो उसके लिए एक प्रॉपर वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जाकर के आप जीएसटी नंबर ऑफलाइन फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। डिपार्टमेंट को जो जो डेटा चाहिए होता है वो आपसे मांगेगा, आपको वो डेटा देना पड़ेगा और फिर उस डेटा को पूरे आपकी फॉर्म को चेक करेंगे और चेक करने के बाद वो देखेंगे सब कुछ ठीक है कि नहीं। अगर सब कुछ ठीक है तो वो आपको जीएसटी नंबर आपकी ईमेल आईडी पे मेल कर देंगे बेटा, ठीक है। This is the whole idea of GST number registration, ठीक है। ठीक है बेटा, आगे चले। ये थोड़ी सी मैंने अंग्रेजी लिखी हुई है बेटा, आपको पढ़ के बता देता हूँ, ठीक है। यही सारी चीजें मैं आपको प्रैक्टिकल भी बताऊँगा, ठीक है। सिर्फ इंग्लिश है, पढ़ते हैं एक बार। क्या कहती है अंग्रेजी? अंग्रेजी कहती है the registration of supplier implies obtaining a unique identification code from the GST authorities. क्या बोला इसने कि जो सप्लायर है वो गवर्नमेंट को अप्लाई करेगा और एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन कोड मिलेगा उसको जीएसटी अथॉरिटी की तरफ से, यूनिक। अब यूनिक का मतलब क्या हुआ बेटा? क्या सर जीएसटी नंबर सबके सेम भी हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं बेटा। अगर आप एक कॉलेज में एक बच्चा पढ़ता है, दूसरे कॉलेज में दूसरा बच्चा पढ़ता है, तो क्या उनके रजिस्ट्रेशन नंबर सेम हो सकते हैं? हो सकते हैं बेटा, शायद उनके कौन से रजिस्ट्रेशन नंबर सेम पड़ जाए। मैं सिर्फ नंबर्स की बात कर रहा हूँ, मे बी उनके आगे जो प्रीफिक्स है वो डिफरेंट होगा, ठीक है, बट वो भी एक यूनिक ही है। सिमिलरली बेटा जीएसटी नंबर भी जो होता है ना वो यूनिक होता है हर किसी का, वो कभी डुप्लीकेट नहीं हो सकता। मैं बताऊँगा कि जीएसटी नंबर दिखता कैसे भी है, वो भी बताता हूँ अभी, और क्यों वो यूनिक है वो भी बता दूँगा बेटा। आता हूँ बेटा, जिसका फायदा क्या है वो भी आता हूँ, ठीक है। ध्यान से सुनना। It is a unique 15 digit goods and services tax identification number. क्या बोला इसने? ये एक यूनिक 15 डिजिट का नंबर होता है, यूनिक 15 डिजिट नंबर, ठीक है। This registration is the basic requirement for twin purpose of identification of tax and also to check compliances mechanism. मतलब क्या बोला कि बेटे सर ये जो जीएसटी नंबर है ना, इसके दो पर्पज है। पहली पहली चीज क्या है? आइडेंटिफिकेशन, कि आप कौन हो।
और दूसरी चीज, आप जितने भी कंप्लायंसेस इस लॉ में लिखे गए हैं उसको चेक करने का पर्पज होता है बेटा, कि आपने अपनी जीएसटी की जो रिटर्न होती है वो टाइम पे फाइल करी या नहीं करी, उसमें कोई गलती तो नहीं है, अगर गलती हो तो क्या एक्शन लिया जाएगा, तो वो सारी चीजें इसी नंबर के बेसिस पे चेक की जाती हैं बेटा। ठीक है। The registration legally recognizes a person as supplier of goods and services. एक बच्चे ने पूछा कि सर हम लेते क्यों हैं नंबर, जीएसटी का नंबर? बिल्कुल सही। क्या कहता है, the registration legally recognizes a person as supplier of goods and services. आप जैसे कि मैं बात करूँ कि आप कोई सामान बेच रहे हैं दुकान खोल के, ठीक है, आप कोई सामान बेच रहे हैं, जैसे कोई ज्वेलर है, ज्वेलरी शॉप है कोई, जैसे हम एग्जांपल लें पीपी ज्वेलर्स का अगर एग्जांपल लेते हैं तो ठीक है, पीपी ज्वेलर्स इस अपना सोना या जो ज्वेलरी बेच रहा है, सरकार को कैसे पता चलेगा कि ये इंसान यहाँ पे दुकान खोल के अपना सोना बेच रहा है? जो GST department, how they will come to know कि यहाँ पे इनकी चार दुकानें हैं या वहाँ पे पाँच दुकानें हैं, यहाँ पे दस दुकानें हैं, कैसे पता चलेगा उनको? तो बेटा उनको नंबर, जीएसटी नंबर से ही पता चलता है। और अगर मान लो पीपी ज्वेलर्स वाले ने दिल्ली में चार दुकानें खोल रखी हुई हैं अपनी, हम्म, उसका नंबर ले लिया उसने, लेकिन पाँच दुकानें और हैं जिसका नंबर, जीएसटी नंबर नहीं ले रखा हुआ, उसने अप्लाई नहीं कर रखा हुआ, ठीक है, तो क्या वो लीगल मानी जाएँगी या इलीगल मानी जाएँगी? इसीलिए यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से लिखा गया है लीगली रिकॉग्निशन, लीगली, ठीक है। अगर आप नम, बिना नंबर लिए काम कर रहे हो तो आप इलीगल तरीके से काम कर रहे हो, सरकार आपके ऊपर पेनल्टी लगाएगी फिर, ठीक है बेटा। And this is the answer जो इसने बच्चे ने पूछा कि सर हम वो लेते क्यों हैं। बेटा अगर आपको बिजनेस करना है, गुड्स का चाहे सर्विसेज का चाहे दोनों का, तो आपको नंबर लेना पड़ेगा, ठीक है। अक्षय आपके क्वेश्चन को मैं इसके बाद टेकअप करूँगा, ये क्वेश्चन नहीं है, कॉन्सेप्ट है। आप पहले प्लीज एक बार कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर मिल जाएगा आपको, ठीक है। Let me just complete the concept first, then like it will automatically like you know it will be answer your questions, ठीक है। ठीक है बेटा, समझ में आ गया कि लीगली रिकॉग्नाइजेस रिकॉग्निशन चाहिए होती पर्सन की। अब बात आती है कि बेटा सर पर्सन का मतलब क्या है यहाँ पे, यहाँ पे पर्सन का मतलब क्या है? पर्सन का मतलब बेटा यहाँ पे इंडिविजुअल भी होता है, एलएलपी भी होता है, पार्टनरशिप भी होता है।
और कंपनी भी होता है। आप किसी भी तरीके से काम करिए, चाहे इंडिविजुअल फॉर्म में, चाहे पार्टनरशिप के अंदर, चाहे एलएलपी की फॉर्म में और चाहे कंपनी की फॉर्म में, चाहे यहाँ पे आप ट्रस्ट भी ऐड कर सकते हैं। आप किसी भी तरीके से काम करिए, आपको नंबर लेना पड़ेगा। ठीक है बेटा। It also authorizes him to collect taxes from his customer and pass on the credit of such taxes paid to the purchasers of goods और recipient of services. इसको मैं बाद में बताऊंगा बेटा, अभी थोड़ा सा आपके लिए ज्यादा हो जाएगा। The registered person can claim the ITC of tax paid by him and also utilize the same for payment of taxes due under indirect tax regime. Without registration, a person can neither collect from his customer nor claim. अब सर यहां तक तो समझ में आ गया, यहां से और यहां तक सर समझ में नहीं आया, इसका मतलब क्या है बेटा? सारे क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे आपको, बट अगर आप ये सोच रहे हो कि सर सारे क्लासेस सारे क्वेश्चंस के आंसर आप क्लास स्टार्ट होने के पंद्रह मिनट में दे दो, तो बेटा थोड़ा सा डिफिकल्ट है। ठीक है, प्लीज आप क्लास के फ्लो में चलिए, सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको खुद ही मिल जाएंगे। ये जितने भी क्वेश्चंस बच्चों के आए हैं, एक एक क्वेश्चन का आंसर आपको जैसे ही हमारा रजिस्ट्रेशन का टॉपिक खत्म होगा सारे क्वेश्चन आंसर हो जाएंगे आपके, एक एक क्वेश्चन आंसर हो जाएगा आपका बेटा। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आ गया, यहां से लेकर के आपको यहां तक समझ में आ गया बेटा, यहां से और यहां तक का मतलब क्या है? ठीक है बेटा, इसको मैं समझाता हूं, इसकी, इसका मतलब क्या है। देखिए बेटा, इसने गवर्नमेंट ने क्या बोलता है कि अगर आप जीएसटी नंबर लेते हो, आपने ले लिया, तो पहला क्या बोला, आपकी लीगली रिकॉग्निशन हो गई। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। दूसरा पैरा जो मैंने आपको बताया कि सर ये समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, इसको क्या मतलब है? देखिए बेटा, अगर आपने जीएसटी नंबर नहीं लिया है, अगर नहीं लिया है तो आप जैसे सपोज करते हैं आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है, ठीक है, ये नहीं है आपके पास, तो क्या होगा, आपने जो सेल की, एग्जाम्पल लेते हैं ज्वेलरी शॉप का, ज्वेलरी शॉप ऑनर ने आपको बिल दिया, आपको बिल दिया, आप सपोज करिए आपके घर में कोई शादी है, आप ज्वेलरी खरीदने जा रहे हो, तो अब आपकी ज्वेलरी का जो कॉस्ट हो रहा है वो एक लाख रुपए का हो रहा है, ठीक है। ज्वेलरी पे जो जीएसटी रेट है बेटा थ्री परसेंट का है, जीएसटी रेट बता रहा हूं, अगर जीएसटी रेट थ्री परसेंट है तो कोई मुझे बताएगा कि सीजीएसटी और एसजीएसटी कितना हो जाएगा? This is my question to all of you. If the GST rate is three percent, what will be C and what will be S if it is within the state, और if it, it is inter state तो क्या लगेगा? कोई मुझे बताएगा? अगर इंट्रा स्टेट है तो क्या होगा और इंटर स्टेट है तो क्या होगा? जल्दी से बताइए बेटा प्लीज, फटाफट बेटा, जल्दी जल्दी रिस्पॉन्स करिए, जल्दी जल्दी, क्लास में इंटरेक्टेड रहिए। This will help you to understand the concept from base. ठीक है बेटा, क्लियर है चीज कि सर अगर इंट्रा स्टेट है तो सी आपका वन पॉइंट फाइव हो जाएगा और एस आपका वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। इंटर स्टेट है तो आपका फ्लैट थ्री परसेंट ये रहेगा। ठीक है बेटा, बिल्कुल सही, ठीक है, इसको हटा देते हैं, आगे चलते हैं। अब आपका एक लाख रुपए का इनवॉइस था, तीन परसेंट जीएसटी है, लेकिन जो ये शॉप ऑनर है he does not have GST number, he does not have GST number. तो क्या बेटा वो तीन परसेंट का जीएसटी रेट, और आप जो हो आपको पता है, आप जीएसटी क्लास पढ़ चुके हो, आपको पता है कि सामान अगर बेचा जा रहा है तो जीएसटी देना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है, लेकिन हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन ऑनर के पास जीएसटी नंबर है नहीं, वो आपसे तीन परसेंट एक्स्ट्रा ले रहा है। तो अब आप क्या करोगे, क्या वो टैक्स दोगे या नहीं दोगे? आपको पता है कि अगर ऑनर के पास जीएसटी नंबर नहीं है, he can not charge GST on the sale value. Clear? अगर किसी के पास जीएसटी नंबर नहीं है वो जीएसटी चार्ज नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। इस केस में आपका बिल कितने का हो जाएगा बेटा? एक लाख का ही हो जाएगा।
ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पे शॉप ओनर क्या कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है आपके साथ। ठीक है, क्लियर। तो जब भी बेटा इनवॉइस, कभी भी आप कोई सामान खरीदिए, कोई भी सामान खरीदिए, छोटे मोटे सामान की बात नहीं करता, किसी प्रॉपर शॉप में जाके जहाँ पे आप सामान खरीद रहे हैं, अगर वो जीएसटी चार्ज कर रहा है, आप उसको बोलिए सर आप मुझे टैक्स इनवॉइस दे दीजिए। टैक्स इनवॉइस ध्यान रखना, टैक्स इनवॉइस। ठीक है, क्लियर। ठीक है बेटा, तो ये चीज कब पॉसिबल हो पाएगी, जब आपके पास जीएसटी नंबर होगा। अब ध्यान से पढ़िए अंग्रेजी को, क्या कहता है, it also authorises him, him मतलब जो सेलर है, supplier, to collect taxes from his customer, from his customer and pass on the credit of such taxes paid to the, to the purchaser of goods और रेसिपिएंट ऑफ सर्विसेज। ठीक है, अभी आप सिर्फ यहां तक समझिए कि वो कलेक्ट नहीं कर सकता। ठीक है, पहली चीज ये हो गई कि वो कलेक्ट नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पे बेटा अगली चीज हम देखें कि जैसे ये जो ज्वेलरी शॉप ऑनर था, ये कहीं और से सामान खरीद के ला रहा था, कहीं और से। ठीक है, सपोज करते हैं, सिचुएशन बनाते हैं बेटा, यहाँ पे एक होलसेलर है, ठीक है, इधर एक होलसेलर है, होलसेलर के पास दो किलो सोना पड़ा हुआ है। यहाँ पे आप गए, छोड़ो आप नहीं गए, पीपी ज्वेलर्स वाला गया, उसने बोला सर एक किलो सोना मुझे दे दो आप। ठीक है, इसके पास भी जीएसटी नंबर है, इसके पास तो है ही वैसे, अभी हमारे पास, हमारे केस में इसके पास जीएसटी नंबर नहीं था। ठीक है, क्लियर। एक किलो सोना सपोज करते हैं कितने का पड़ेगा बेटा, सिक्सटी लैक्स का ऑलमोस्ट, मतलब ज्यादा हो सकता है, ऑलमोस्ट का नंबर लेता हूं मैं, सिक्सटी लैक्स का एक किलो सोना आपका हो जाएगा। ठीक है बेटा, अब इसने क्या किया, जो होलसेलर था उसने सिक्सटी के ऊपर थ्री परसेंट का जीएसटी लगा दिया। ठीक है, थ्री परसेंट का जीएसटी लगा दिया, विच इज आपका वन पॉइंट एट लैक्स। तो आ, ये जो पीपी ज्वेलर्स वाला है, इसको सोना कितने का पड़ गया, sixty one point one eight lakhs. यही हो गया बेटा, sorry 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 one point eight zero, sorry my bad. ठीक है बेटा, इतने का हो गया सोना इसके लिए। लेकिन अब बात ये आती है, हमारे सिलेबस में कॉन्सेप्ट है इनपुट Tax credit. Sir इसका मतलब क्या है? सर इसका मतलब क्या है बेटा? अगर आपको याद होगा कल की क्लास में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मैंने दिया था जब हम कॉस्टिंग निकाल रहे थे एक बिस्किट के पैकेट की, सेम चीज हम यहाँ पे फॉलो करेंगे बेटा, ठीक है। सेम चीज हम यहाँ फॉलो करेंगे। एग्जाम्पल को हल्का सा मैं यहीं पर रख लेता हूँ ताकि आपको दिखता रहे, ठीक है। ये हो गया। अब बेटा होता क्या है, जैसे अब ये सोना आपको इसको कितने का पड़ गया, 61.8 का। अगर इसके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो इसकी कॉस्टिंग इतनी ही रहेगी, लेकिन अगर इसके पास जीएसटी नंबर है तो उससे क्या फर्क पड़ता है वो देखते हैं। अब इसके बाद जीएसटी नंबर था, इसके पास भी पहले नहीं था, लेकिन अब हम मानते हैं इसके बाद जीएसटी नंबर आ गया, ठीक है। अब क्या होगा, अब बेटा इसके लिए ये कॉस्टिंग 60 लैक्स ही रहेगी, जो 1.8 लैक्स रुपीस हैं उसका ये इनपुट ले लेगा। इनपुट का मतलब क्या होता है सर? ठीक है बेटा समझिए, ध्यान से समझिए, बिल्कुल ध्यान से समझना, एक नई चीज है ये, और यही ये चीज बहुत जरूरी है ये चीज समझने के लिए, ठीक है। समझिए बेटा, ये जो होलसेलर था ये 1.8 लैक्स रुपीस को जीएसटी को पे कर देगा, जीएसटी डिपार्टमेंट को पे कर देगा, ठीक है बेटा। ध्यान से समझना, बिल्कुल रिदम में रहना और बिल्कुल अटेंशन के साथ। जीएसटी डिपार्टमेंट को पे कर देगा कौन? ये कौन है बेटा? ये है सप्लायर। होलसेलर मत समझना इसको, ये है सप्लायर। सप्लायर क्या करेगा, अपनी रिटर्न फाइल करेगा और रिटर्न में दिखाएगा कि मैंने इस जीएसटी नंबर को, सप्लायर क्या बोलेगा, मैंने रेसिपिएंट को वन पॉइंट सिक्सटी लाख रुपीस की सेल करी है, ठीक है, और उसमें 1.8 लाख रुपीस का टैक्स था, टैक्स, ठीक है। वो टैक्स का बेनिफिट किसको मिलेगा? वो टैक्स का बेनिफिट इसको मिल जाएगा। कैसे मिल जाएगा बेटा? इसको ऐसे मिल जाएगा कि इसके जीएसटी पोर्टल पे, अगर इसके पास जीएसटी नंबर है तो, हमने क्या बोला, इसके पास जीएसटी नंबर है, इसके पोर्टल पे ये एज अ इनपुट दिखने लग जाएगा, एज अ इनपुट दिखने लग जाएगा, ठीक है। कहां पे दिखेगा सर इनपुट? बेटा there is a, there is a form is GSTR two B, GSTR two B. ये कौन सी रिटर्न फाइल करेगा बेटा हो सप्लायर? ये फाइल करेगा जीएसटीआर 1।
ये हमारे बेसिकली सिलेबस में ये भी है बेटा कि कितने तरीके की रिटर्न्स होती हैं, कितने तरीके की रिटर्न्स होती हैं। मैं वहां पे भी चीजें बहुत डिटेल में करवाऊंगा, लेकिन अभी हल्का सा समझिए कि जीएसटीआर वन फाइल करेगा जहां पे ये बताएगा कि मेरी इतनी सेल हुई थी जो मैंने इसको करी है और उस पर इतना टैक्स है, ठीक है, और मतलब इसको मतलब इसके जीएसटी नंबर डाल के बताएगा वो, ठीक है। उसके बाद ये वाला सारा रुपया इसके जीएसटी टू बी में चला जाएगा और जो ये, जो ये पैसा इसके टू बी में गया इसी को हम बोलते हैं इनपुट टैक्स क्रेडिट। समझ में आ गई बात बेटा? जो इसने टैक्स पे किया इसको, इसने मतलब इसने, इसने क्या थोड़ी मत समझना, रेसिपिएंट ने जो टैक्स पे किया सप्लायर को, रेसिपिएंट ने जो टैक्स पे किया सप्लायर को, वही टैक्स इसके जीएसटी टू बी में शो होगा और वही amount will be called as a input tax credit. अभी बेटा आवाज आ रही है क्लियर? मतलब अभी वीडियो क्लियर है बेटा? कंफर्म कर दो अगर अभी क्लियर है तो मैं दोबारा स्टार्ट करता हूँ, नो वरीज। ठीक है, मैं स्टार्टिंग से बताता हूँ, ठीक है, let's not go into that कि सर कहाँ से हुआ कहाँ से नहीं हुआ, पूरा स्टार्टिंग से शुरू करते हैं। ये जो मेरा सप्लायर था, सप्लायर ने रिसिपिएंट को एक बिल, एक सामान बेचा साठ लाख रुपए का, ठीक है। जो सामान बेचता है, जो बेचता है उसको हम बोलते हैं सप्लायर, जो खरीदता है उसको बोलते हैं रेसिपिएंट। मेक श्योर ये टर्म्स आपको याद रखनी है, सप्लायर कौन है, रेसिपिएंट कौन है। जो बायर होता है बेटा वो रेसिपिएंट होता है, जो सेलर होता है वो सप्लायर होता है, ठीक है बेटा। तो जो सप्लायर है वो इसको बिल रेज करेगा, मतलब टैक्स इनवॉइस रेज करेगा, कितने रुपए का, साठ लाख प्लस जीएसटी 1.80 का, ठीक है। और वो अपने जीएसटीआर वन फॉर्म में, जीएसटीआर वन फॉर्म के अंदर रिपोर्ट करेगा कि मैंने supply, as I am a supplier, I have raise a tax invoice to this person, to this recipient of 60 lakhs, whereas 1.8 lakhs rupees is a tax liability. 1.8 lakhs rupees is a output.
टैक्स लाइबिलिटी। बेटा ये सारे टर्म्स को ध्यान रखना, हम इनको बीच-बीच में यूज करते रहेंगे। ये सप्लायर है, ये रेसिपिएंट है, जो टैक्स अमाउंट इसने पे करी सप्लायर ने, उसको हम बोलते हैं आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी। वो जीएसटीआर वन फॉर्म के थ्रू करेगा। और ये जो पैसा रेसिपिएंट ने इसको पे किया in the form of tax, मतलब 1.8 लाख रुपीस, वो इसको जीएसटीआर टू बी फॉर्म में दिखेगा and the same will be called as a input tax credit. अब बेटा एक बात बताओ, अगर इसके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो क्या वो इसको इसका बेनिफिट ले पाएगा? If the recipient does not have GST number, whether the recipient is will be able to take the benefit of this 1.8 lakhs rupees? The answer is no, because sir उसके पास जीएसटी नंबर ही नहीं है, तो जब नंबर ही नहीं वो लॉगिन नहीं कर पाएगा, वो देख ही नहीं पाएगा इसका बेनिफिट कहाँ पर है कहाँ पे नहीं है। समझ रहे हो बेटा आप? तो बेसिकली वो क्या हो जाएगी, वो इसके लिए हो जाएगी बी टू सी सेल्स। अगर जीएसटी नंबर है तो हमारी होगी B to B sales. I hope इसका मतलब आपको पता है बहुत अच्छे से, what is the difference of B to C sales and B to B sales. ठीक है बेटा, अगर इसके पास नंबर नहीं है तो ये इसका सारा कॉस्ट में ऐड हो जाएगा and he will not be able to take the benefit of it. तो अल्टीमेटली क्या होगा, इसकी जो प्राइसिंग होगी इस रेसिपिएंट की वो ऑटोमेटिकली शूट अप करेगी, क्योंकि इसका बेनिफिट उसको मिलेगा नहीं। ठीक है, समझ में आ गया बेटा? यही चीज बेटा यहाँ पे लिखी हुई है क्या, कि जो रजिस्टर्ड पर्सन है, हाँ सॉरी, ये it also authorises him to collect taxes from his customer. जो होलसेलर था उसका टैक्स कलेक्ट कर लिया जब उसके पास जीएसटी नंबर है, और pass on the credit of such taxes paid to the purchaser of goods और रेसिपिएंट ऑफ सर्विसेज। तो उसके पास नंबर होगा जो हमारा रेसिपिएंट है, तो उसको वो बेनिफिट उसका क्रेडिट का पास कर देगा। साफ साफ वही लाइन लिखी हुई है, authorises him to sorry pass on the credit of such taxes paid to the purchaser of goods और रेसिपिएंट ऑफ सर्विसेज। हमारे कैसे परचेजर कौन था? पीपी ज्वेलर्स। ठीक है बेटा, हाँ, द रजिस्टर्ड पर्सन, अब ये रजिस्टर्ड पर्सन कौन है? जिसने जीएसटी नंबर ले रखा हुआ है, ऑफ कोर्स वो रजिस्टर्ड पर्सन हो गया। Can claim the input tax credit of taxes paid by him. Simple सी बात है, मैंने वही चीज आपको बताई यहाँ पे कि इसके पास जीएसटी नंबर है तो ये 1.8 लाख रुपीस का बेनिफिट क्लेम कर पाएगा। यही चीज यहाँ पे लिखी हुई है बेटा, the registered person can claim the input tax credit of taxes paid by him, जो उसने खुद ने पे किया, also utilizes the same for payment of taxes due. ठीक है, अब बेटा मैं इसका आपको आगे का मतलब बताता हूं। आपको यहां तक की पूरी कहानी समझ में आ गई?
आपको यहाँ तक की पूरी कहानी समझ में आ गई बेटा? जल्दी बताइए बेटा, फिर मैं कहानी को थोड़ा सा आगे लेके चलता हूँ। ठीक है बेटा, आपको यहाँ तक बात समझ में आ गई है, ठीक है, आगे चलते हैं, सॉरी यहीं पे कहानी को आगे चलाते हैं। ठीक है, अब बेटा एक बात बताइए, यहाँ तीन एग्जाम्पल लेते हैं हम, तीन लोगों का एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल होलसेलर, दूसरा एग्जाम्पल पीपी ज्वेलर्स और तीसरा एग्जाम्पल आप यानी मैं, दोनों लोग, हम दोनों लोग, हम अब सामान खरीदने जा रहे हैं, मतलब ज्वेलरी खरीदने जा रहे हैं। ठीक है, ध्यान से समझना बेटा, कोई भी डाउट हो प्लीज आस्क मी। होलसेलर यहाँ पर है, यहाँ पे बेटा आपको मैं बोल देता हूँ पीपी ज्वेलर्स है। पीपी ज्वेलर्स को मैं एज अ नाम देता हूँ रिटेलर, और यहाँ पर बेटा हम हैं, कौन है यहाँ पे, यहाँ पे कौन सा बच्चा नाम लेते हैं, रिशु। रिशु का नाम ले लेते हैं यहाँ पे बेटा, लेट, लेटेस्ट मुझे उसी का नाम दिख रहा है। ठीक है, स्क्रीन विजिबल है, ठीक है बेटा। अब होलसेलर ने 60 लैक्स का सामान बेचा किसको, यहाँ इसको, तो यहाँ पे सप्लायर कौन है बेटा, ये है, और रेसिपिएंट कौन है, वो ये है। 60 लैक्स का सामान था, 1.8 लैक्स रुपीस का मेरा क्या था, आउटपुट लाइबिलिटी। ठीक है, 1.8 लाख रुपीस की मेरी लाइबिलिटी थी जो होलसेलर ने पे कर दी, किसको, sorry paid, paid to GST department. ठीक है, अब रिशु आया किसके पास, पीपी ज्वेलर्स के पास। सर मुझे ना ज्वेलरी खरीदनी है 1 लाख रुपए की। पीपी ज्वेलर्स ने कहा बिल्कुल आप खरीदिए, बिल्कुल आप खरीदिए। ठीक है, तो अब इस केस में सप्लायर कौन है और रेसिपिएंट कौन है? अब इस सिनेरियो में सप्लायर हो गया पीपी ज्वेलर्स और रेसिपिएंट है हमारा रिशु, ये हमारा रेसिपिएंट है बेटा। ठीक है, 1 लाख की ज्वेलरी खरीदी गई और उस पर 3% का जीएसटी लगा, वो कितना हो गया, 3000 रुपए का बेटा। ठीक है, कितने का हो गया, 3000 रुपए का। अब यहाँ पे रिशु के पास तो जीएसटी नंबर है नहीं, नहीं है ना बेटा, तो इसको तो बेनिफिट मिलेगा नहीं। तो ये क्या है हमारी, ये है हमारी बी टू सी सेल्स, ये हमारी बी टू सी सेल्स है, ठीक है। अब ये तीन हजार रुपए, सॉरी हाँ, यहाँ पे एक चीज और बात करते हैं, जो पीपी ज्वेलर्स का आईटीसी था, आईटीसी मतलब इनपुट टैक्स क्रेडिट, वो कितना था? 1.8 लैक्स का, यही था ना बेटा, 1.8 लैक्स का था इनपुट, क्लियर। तो इसकी आउटपुट लायबिलिटी कितनी हो गई, किसकी? पीपी ज्वेलर्स की, वो है आउटपुट लायबिलिटी है तीन हजार रुपए की, और आईटीसी कितना है? आईटीसी है उसके पास 1.8 लैक्स का, पूरा लिख लेते हैं, नो वरीज, छोड़ो, ठीक है। ये है 1.8 लैक्स रुपीज का इनपुट इसके लिए, और आउटपुट कितने का है? तीन हजार रुपए का। अब पीपी ज्वेलर्स को टैक्स की पेमेंट करनी है, पीपी ज्वेलर्स को टैक्स की पेमेंट करनी है, टैक्स मतलब जीएसटी की पेमेंट करनी है, जो तीन हजार रुपए इसने रिशु से लिया है, पेमेंट करेगा ना, तो कैसे करेगा वो देखते हैं बेटा। यहाँ पे देखते हैं बेटा, आउटपुट लाइब आउटपुट लाइबिलिटी कितनी है, तीन हजार रुपए। इनपुट कितना है मेरे पास, वन पॉइंट एटी थाउजेंड, मतलब एक लाख अस्सी हजार रुपए बेटा। तो अब पेमेंट कैसे होती है वो समझिए बेटा। अगर मेरा output liability, if the suppliers output liability is lesser than input tax credit, because ये पैसा मैं ऑलरेडी सरकार को दे चुका हूं, समझ रहे हो, ये एक लाख अस्सी हजार मैंने, मैंने ही दिया है सरकार को, बट मैंने डायरेक्टली नहीं दिया, मैंने वाया सप्लायर दिया है, ठीक है। If my output liability is lesser than my input tax credit, तो वो मेरा यहां से रिड्यूस हो जाता है। इसी को हम बोलते हैं utilization of input tax credit. इस प्रोसेस को हम बोलते हैं utilization of input tax credit, ठीक है बेटा। अब मेरा इनपुट टैक्स लाइबिलिटी कितना बचा, out of 180,000 is 177,000।
एक बार प्लीज नजर मार लीजिए और मुझे थम्स अप दे दीजिए कि आपको ये प्रोसेस समझ में आ गया है। जो यहाँ पे था बेटा 1.8, ये हम मानते हैं प्रोसेस का बिगनिंग था, तो ये पूरा का पूरा 180,000 इसने कैश में पे किया। कैश मतलब बेटा नोटों की गड्डी से नहीं, कैश मतलब नोटों की गड्डी नहीं, cash is equal to bank. तो इसने बैंक से पूरा पैसा सरकार को पे किया और फिर इसने इसका बेनिफिट उसको पास कर दिया हमारे रेसिपिएंट को, और रेसिपिएंट के पास ये वाला अमाउंट आ जा, आ गया as a input tax credit in the form of GSTR 2B। बेटा जीएसटी समझ लो, अगर आप इस चीज को समझ में समझ आ, आपको आ जाती है ये बात, तो आप समझ लीजिए कि आप ना बहुत अच्छी पोजीशन पे आ चुके हैं जीएसटी में, बहुत अच्छी पोजीशन में, because this is the summary of entire syllabus. मैं इसके ऊपर थोड़ा टाइम और स्पेंड करूंगा बेटा, बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका पूरा बेस ना यहीं से चलेगा पूरा का पूरा, कि सर इनपुट टैक्स लाइबिलिटी क्या है, सर आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी क्या है, सर पेमेंट कैसे हो रही है टैक्स की, यूटिलाइजेशन ऑफ क्रेडिट क्या है, जीएसटीआर 1 फॉर्म क्या है, जीएसटीआर 2B फॉर्म क्या है। हम बीच बीच में इन शब्दों को सुनते रहेंगे। मैं बार बार ये शब्द हमारे बीच में आएंगे क्योंकि पूरा सिलेबस बेटा पूरा इन्हीं सब शब्दों से भरा हुआ है। ठीक है, समझ में आ गया, बहुत अच्छी बात है। अब ध्यान से पढ़े यहाँ पे आखिरी की लाइन क्या बोला इसने, the registered person can claim the input tax credit of taxes paid by him. जो हमने बताया एग्जांपल में लिया हमने कि जो रजिस्टर्ड पर्सन मतलब पीपी ज्वेलर्स जो है उसने जो टैक्स पे किया उसका वो बेनिफिट क्लेम कर पा रहा है, है ना। एंड ऑल्सो ध्यान से पढ़ना, and also utilise the same for payment of taxes due. मतलब जो इसका पेमेंट ड्यू था 3000 रुपए का ड्यू था ना, वो इसने यूटिलाइज कर लिया। आगे समझ में कि जो बेटा इंग्लिश यहाँ पे लिखी हुई पूरा का पूरा मैंने यहाँ पे आपको एग्जाम्पल में समझाने की पूरी कोशिश करी है। ठीक है सर, मतलब इनपुट टैक्स क्रेडिट हर सेल्स पे रिड्यूस होगा सप्लायर के लिए। बेटा सप्लायर के लिए नहीं रिशु, ध्यान से समझिए, रेसिपिएंट के लिए। अगर हाँ, अगर आप उस एंगल से बात करेंगे कि सप्लायर मेरा ये है, ये सप्लायर है, तो ऑफ कोर्स बेटा ऑफ कोर्स कम होगा। जैसे जैसे आप अपनी सेल बढ़ाते जाएंगे आपका आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी बढ़ता जाएगा। ठीक है, आप अपने यहां से कम करते कर, करते रहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या था बेटा? सर बुक में एक चैप्टर सिक्योरिटीज मार्केट नाम का भी चैप्टर है। नहीं बेटा, आप गलत गलत बुक रेफर कर रहे हो बेटा।
अच्छा, एक बच्चे का आया है प्रीति और मानसी का कि सर एक लाख एक लाख सत्तर हजार का क्या होगा? बेटा वो आपके जैसे समझ लीजिए कि इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या है, ये समझ लीजिए कि ये सरकार ने आपका एक वॉलेट बना रखा हुआ है आपके पोर्टल पे, जो आपका पर्सनल पोर्टल है, समझ लीजिए वहाँ पे रखे हुए पैसे। अब बच्चे कह रहे हैं सर इसका क्या होगा 177 का? बेटा आप सामान कितने का लेके आए थे, सामान कितने का लिया था आपने? 60 लैक्स का। अभी तक बेचा कितने का आपने? 1 लाख का। क्लियर? आपने खरीदा 60 लाख रुपए का, बेचा है अभी तक 1 लाख का, 59 लाख का सामान अभी आपके पास पड़ा हुआ है। तो 59 लाख को भी बेचोगे ना आप, उस पर भी आपकी लाइबिलिटी बनेगी, बनेगी तो यहाँ से माइनस हो जाएगी। ठीक है। मानसी और बेटा जिसने बोला है, सर 177 का क्या होगा, बेटा आप सामान लेके आए 60 लैक्स का, आपने बेचा अभी तक 1 लाख का, 59 लैक्स का सामान अभी भी आपके पास पड़ा हुआ है, आपको वो भी तो बेचना है ना। अगर आपको बेचना नहीं है, आपको खुद से इस्तेमाल करना है, तो बेटा ध्यान रखना जीएसटी में अगर आप कोई सामान खुद ही इस्तेमाल कर रहे हो उसका इनपुट नहीं मिलता। कंजम्पशन बेस्ड जीएसटी हमने कल की क्लास में पढ़ा था, this is a consumption based, कि जिसने कंज्यूम कर लिया टैक्स उसी को पे करना पड़ेगा। तो आप तो कंजम्पशन के लिए लाए नहीं हो, आप, आप तो बेचने के लिए लाए हो। तो अगर बेचने के लिए लाए हो तो बेटा आप, आपके पास अभी भी 59 का सामान पड़ा हुआ है, अगर वो पड़ा हुआ है तो उस पर आउटपुट लाइबिलिटी भी बनेगी, और अगर वो बनेगी तो वो यहाँ से खत्म हो जाएगी बेटा आपकी। ठीक है। नहीं बेटा सिक्योरिटीज का कोई चैप्टर नहीं है आपके सिलेबस में, sorry, there is no chapter related to securities. बेटा आरिफ ये तो आपके अम-, उसके ऊपर है ना कि सपोज करो 1 लाख का आपने सामान बेचा, तो क्या वो सामान 1 लाख का ही था? सामान तो बेटा आपका अल्टीमेटली वो कितने का होगा, 85,000 का होगा, प्लस आपने उसमें प्रॉफिट ऐड कर, करा होगा ना, आपने प्रॉफिट भी तो ऐड किया होगा बेटा। कॉस्टिंग पढ़ी है आपने, ध्यान से समझिए। 1 लाख का सामान बेचा तो 15,000 तो प्रॉफिट होगा, तो अल्टीमेटली आपके स्टॉक्स में से 60 लैक्स का स्टॉक था आपके पास, आपने 0.85 का हटा दिया, उसमें से कितना बचा, 59.15 लैक्स की इन्वेंट्री अभी भी आपके पास पड़ी हुई है बेटा। क्लियर? उसको भी तो बेचोगे ना, बेचोगे तो जब उसके ऊपर प्रॉफिट ऐड करोगे, मान लेते हैं 10% का प्रॉफिट है, तो आप इसको कितना करते हैं, सिक्स सिक्सटी वन लैक्स, नहीं सॉरी सिक्सटी सिक्स लैक्स, तो सिक्सटी सिक्स ऑलमोस्ट सिक्सटी फाइव लैक्स का सामान आप बेचोगे, तो उसके ऊपर जीएसटी बनेगा आपका, मान लेते हैं 2 लाख रुपए का, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, 2 लाख रुपए का मान लेते हैं, दो लाख में से, सॉरी इसको सिक्सटी फाइव कर दो, सिक्सटी फाइव आपका सामान आपने बेचा बचा हुआ और उस पर आपका जीएसटी बना दो लाख रुपए का, आपके पास कितना था वन सेवेंटी सेवन। तो अब इस केस में क्या हुआ, आपकी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी इससे कम हो गई, सॉरी ज्यादा हो गई, नोट कम, ज्यादा हो गई। तो दो लाख माइनस वन सेवेंटी सेवन कितना बचा, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज। ये आपको बैंक से के थ्रू गवर्नमेंट को पे करने पड़ेंगे, खत्म बात। जो बाकी का पैसा बचा बेटा, मान लेते दो लाख की आउटपुट लायबिलिटी बन गई आपकी, जो सामान बचा उसको बेचने के, बेचने में, ठीक है। आपका इनपुट कितना था वन सेवेंटी सेवन, आपने उसको उसमें से माइनस कर दो, जो बचा अमाउंट वो आप बैंक के थ्रू गवर्नमेंट को पे कर दोगे, अपनी जीएसटीआर वन की रिटर्न फाइल करोगे और आप गवर्नमेंट को पे कर दोगे बी टू सी में, सी के अंदर। बेटा मैंने बुक बोली थी के एम बंसल, नॉट कमल बंसल, के एम बंसल। ये कुछ ऐसी बुक दिखती है बेटा, देख लीजिए, देख लीजिए बेटा, कुछ ऐसी बुक दिखती है ये, ध्यान से अगर आप देखेंगे, author is C A doctor K M Bansal, C A doctor K M Bansal, ठीक है बेटा, समझ में आ गया बेटा ये? समझ लो हमारी पूरी कहानी ना यहीं इसी के आसपास घूमेगी पूरी कहानी। टॉपिक्स नए नए आते रहेंगे कि कब, अब पॉइंट होता है कि सर ये लाइबिलिटी किस पॉइंट पे आएगी, कौन से स्टेट की होगी, किस टाइम पे बनेगी, यही सब हम डिस्कस करेंगे। डिस्कस हमारा सिर्फ यही होगा कि सर ये लाइबिलिटी किस डेट, बिल किस डेट पे रेज किया जाएगा, कौन से स्टेट को पैसा मिलेगा, किस टाइम पे होगा, को, <coughs> कौन देगा, समझ रहे हो, ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे बस। लेकिन अल्टीमेटली पूरी स्टोरी बेटा यही रहने वाली है, पूरी की पूरी स्टोरी बेटा यही रहने वाली है। हाँ बेटा डॉक्टर के एम बंसल कह लीजिए, सी ए के एम बंसल कह लीजिए, एक ही चीज है बेटा, दोनों लोग एक ही हैं। बेटा प्लीज मुझे बता दीजिए अगर आपको ये चीज पूरी समझ में आ गई है तो फिर हम चीजों को आगे लेके चलते हैं। प्लीज एक बार नजर मार लीजिए, कोई भी डाउट है we can discuss it right away. If there is no doubt please you give me hands up.
बेटा सारे बच्चे प्लीज कंफर्म कर दीजिए if the the point is clear. Please बेटा जल्दी से कंफर्म करिए, अगर आ गया तो, नहीं है तो हम फिर से डिस्कस कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही पूरा मेरा बेस रहने वाला है कि क्या आउटपुट लाइबिलिटी है, कौन होल्स, कौन सप्लायर है, कौन रेसिपिएंट है, कौन रिटेलर है, कौन रेसिपिएंट है, कौन मेरा आ, क्या मेरी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी है, क्या मेरा आईटीसी है, क्या मेरा इनपुट टैक्स क्रेडिट है, मतलब सो- क्या कैसे मैं यूटिलाइज करूँ अपने इनपुट को, वो सारी चीजें हम यहीं पे डिस्कस करेंगे बेटा। ठीक है बेटा।